Online Earning, Work From Home Job, Internet से पैसे कमाना ऐसे बहुत सारी चीज़ा आप लोग सर्च करते हैं बट ये सच्चाई है दोस्तों कि 99% लोग नहीं कमा पाते वो सिर्फ वीडियोस ही देखते रह जाते हैं, वो सपनों में ही रह जाते हैं कि पैसा आएगा बट उनके पास कभी भी पैसा नहीं आ पाता मुझे दोस्तों, Internet पे काम करते हैं 5 साल से जादा हो गया है मेरा सारा जो काम है वो Internet पे है, Online है तो ऐसे मैं आज की इस वीडियो में मैं अपने experiences से भी आप लोगो कुछ है ऐसी गलतिया बताऊंगा जो जादा तर लोग करते हैं और इस वज़े से दोस्तों, वो एक पैसा Online नहीं कमाते तो अगर आप ये गलती कर रहे हैं, तो आप इनको रोग दीजिए और इनको सुधारिए तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो गलतियां करते हैं लोग उसको कैसे सुधारना है तो मेरे साथ लास्त तक बने रही है अगर आप Internet से पैसे कमाना चाहते हैं तो यहाँ पर पहली जो गलती करते हैं लोग ये करते हैं कि they don't believe in online earning उनको लगता है कि सारी ही चीज़े scam है मतलब आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो सोचते हैं कि इंटरनेट पे जो online पैसे कमाने की वीडियो बनाते हैं वो सब पागल बना रहे हैं वो कभी भी कोई भी चीज में believe नहीं करेंगे जिसे मैंने मानलो आपको बताया है कि आप vlogging शुरू कर सकते हो आप affiliate marketing शुरू कर सकते हो तो ऐसे में लोग क्या करते हैं उनको लगता है कि पागल बना रहा है कुछ नहीं होता है इन सब चीजों से जब आपको किसी चीज पे विश्वास ही नहीं होगा तो आप उस चीज़ पे कभी काम नहीं करोगे और जब आप काम नहीं करोगे तो आपके पैसे नहीं आने वाले है तो किसी भी चीज़ में पैसे कमाने है या किसी भी चीज़ में करियर बनाना है तो उस पे पहले believe करना पड़ता है तब ही तो आपको वो चीज रिसीव होगी तो पहले believe करना सीखो हर चीज scam नहीं होती काम करोगे तो पैसे आएंगे अगर आप believe करोगे तो काम कर पाओगे ठीक है इस पर आपने काम करना अगर आप ये गलती कर रहे हैं आगे बात करते हैं दूसरी जो गलती करते हैं वो लोग ये है कि उनके अंदर knowledge नहीं है lake of knowledge एक बहुत बड़ा कारण है जिससे लोग online पैसे नहीं कमा पारे ऐसे जो लोग होते हैं दोस्तों वो हमेशा desperate रहते हैं कि बही कोई ना कोई जल्दी से जल्दी में पैसा कमा लू किसी का वीडियो देख लिया motivate हो गए बस अब जल्दी से जल्दी कोई तरीका मिल जाए जो एक रात में पैसा बटोर लू ऐसा नहीं होगा दोस्तों इंटरनेट हो या कोई और business हो अगर आपको पैसे कमाने है तो आपको कोई value create करनी बढ़ेगी जब तक आप value create नहीं करोगे जब तक आपको वो skills नहीं आएंगी चीज़े नहीं आएंगी आप पैसे नहीं कमाऊगे राइट फर एक्जामपल जैसे मानलो आपको यहाँ पे इंटरनेट से पैसे कमाने है ब्लॉग लिखकर तो आपको ब्लॉग यह तो पता होना चेरी कि पूरा ब्लॉगिंग सिस्टम काम कैसे करता है कितना competition है ब्लॉगिंग में आप आओगे तो आप क्या content बनाओगे आप content बनाओगे तो SEO कैसे करोगे कैसे आपका ब्लॉग दिखेगा कैसे वो ब्लॉग की website बनेगी मतलब मेरा point कहने का यह कि सारी चीज़े पता होंगी और यह सारी चीजों की knowledge होगी तभी तो कुछ पैसा आएगा न ऐसा तो मनी है कि मतलब आपने सुलिया कि ब्लॉगिंग से पैसा आता है आपने जल्दी से blogger पर अपना account बनाया कुछ भी account पर लिखना शुरू कर दिया article के form पर और आप सोचोगे कि लोग आके उस blog को पढ़ लेंगे नहीं होगा यह चीज़ simple सा fact है कि आज की rate में जब करोडो blog लाखो blog बने रहे हैं तो आप सिर्फ सोचते हो कि एक रात में तीन article लिख के मिरवा पैसे आ जाए तो आपके खुद के यहां पर दिमाग में कमी है ऐसा नहीं होने वाला ऐसा मस सोचना तो पहले चीजों को सीखने पर focus करो इंटरनेट पर बहुत सारी चीज़े हैं जो आप सीख सकते हो पहले देखो कि आपका किस चीज में इंटरस्ट है और उस चीज को सीखो और उस पर काम करो तो नॉलेज लेना बड़ा जरूरी है मेरा कहने का पॉइंट है ठीक है आगे बढ़ता है तीसे नंबर पर हम रखेंगे चीज करें को अभी कंसिस्टनसी न एक लोगों की स्ट्रेंथ की तरह है अगर आपके अंदर यह स्किल है कि आप किसी काम को लंबे समय तक कर सकते हैं तो आप देखना कि आप उस काम में सफल भी होंगे अगर आपको मतलब मालो इंटरनेट की सारी नौलेज है सब कुछ आता है आपको, सब कुछ पता है बट आप consistent नहीं हो, तो आपका यहाँ पर काम नहीं हो पाएगा For example, जैसे मालो, लोग याँ जिम शुरू करते हैं अब यहाँ पर आप protein supplement ले आए, आप अच्छी diet लेने लग गए, आप exercise भी कर रहे हो बट आप consistent नहीं हो, महीने में 5 दिन करते हो, 25 दिन नहीं करते है, तो आपको लगता है कि आपकी एक अच्छी body बन पाएगी, आपकी body shape ले पाएगी, नहीं लेगी, अगर आप यह गलती कर रहे हो, बिल्कुल मत अपोर्ट करना अगर यह गलती करोगे, तो कभी पैसा नहीं कमापा होगी, आगे बड़ते हैं दोस्तों, चौती जो लोग यहां पे common गलतियां करते हैं, वो यह करते हैं कि वो internet पे, यह समझते हैं कि internet पे पैसा करना बड़ा असान है, quick पैसा आता है ऐसे चुटकियों में पैसा आता है मुझे बहुत सारे लोग मेरे रिस्तेदार ही कुछ कहते हैं कि तेरा काम बड़ा असान है तुझे बड़े मतलब ऐसी पैसे मिल जाते हैं तो ऐसे में उनको यह नहीं पता कि हम उसके back end में कितनी मेहनत करते हैं इतना काम करते हैं कितनी scheduling करते हैं तो जाके कुछ पैसा आता है वरना किसी काम में पैसा नहीं आएगा तो इंटरनेट पे भी ऐसा ही है अगर इंटरनेट से पैसा बनाना है तो यहाँ पे quick scheme कुछ नहीं होती महनत यहाँ पे पूरी लगती है तो ऐसे में आपको अगर इससे long term तक पैसा कमाना है तो इस सोच को न दिमाग से निकाल दो तभी कुछ यहाँ पे value create कर पाओगे आगे बढ़ते हैं दोस्तों पाँचवी जो सबसे बड़ी गलती लोग करते हैं यह करते हैं कि उनको हर चीज free चाहिए they want everything free अब यहाँ पे किसी ने मुझसे पूचा कि सर मुझे एक लाक रुपे महीना कमाना है तो में पर बहुत सारे questions आते रहते तो उसने मुझे question किया उस बंदे ने कि सर मुझे एक लाक रुपे महीना कमाना है आप मुझे कोई without investment वाला काम बता दो आप को सोच सकते हो यार एक लाक महीना कमाना और एक पैसा नहीं लगाना एक लाक का मतलब समझते हो जाके अगर किसी जॉब में आपको एक लाक रुपे कमाने है न तो आप देखना वो बंदा कितने सालों की महनत कियोगी तब वो एक लाक रुपे पहुचा होगा और यहाँ पे लोगों को without investment एक लाक रुपे कमाना है ना कुछ उन्हें सीखना ना कुछ उन्हें करना ना कुछ उन्हें खर्च करना उन्हों लगता है कि कोई एक लाग रुपर उन्हें ऐसी ही देदेगा क्यों देगा भाई हर चीज फ्री नहीं होती है ओनलाइन में पैसे लगाने पड़ते है आपको एक वेबसाइट शुरू करनी है होस्टिंग के लिए पैसा खर्च करना पड़ेगा जिस चीज के लिए जितना खर्च होता उतना तो करना ही पड़ेगा तब जाके आप एक लेवल पे आओगे कि आप हो सकता है अच्छी मैनत करो तो आने वाले समय में कमाने है तो पहले इन्वेस्ट करने के बार में भी सोचो कि उतना पैसा लगाना भी तो पड़ेगा राइट तो ये गलती मत करो यार अगर कर रहे हो तो ठीक है में तो पता है कि बहुत सारे मतलब आलसी है वो उसी चीज को कर रहे है मतलब आपने मेरा वीडियो देखा आप मोटिवेट हो गए फिर वीडियो खतम हुआ फिर आप यहां पर अपने वही चीज़े करने लग गए मतलब एक comfort zone से अगर आप बाहर नहीं निकलोगे तो पैसा कैसे आएगा इससे बाहर निकलो कुछ काम करो यार आलसी मत रहो जो आलसी पना है वो इंसान की सबसे बड़ी weakness है इसी वज़े से 99% लोग अपने लाइफ में successful नहीं हो पाते क्योंकि हमेशा वो लाइफ में lazy पन चीजों को टालते हैं काम टाइम पे नहीं करते हैं और उनको results भी फिर नहीं मिलते हैं तो दोस्तों अगर आप ये 6 गलतियां कर रहे होना तो मत करना आप मुझे नीचे comment box में भी लिखके बताना कि आप कौन सी गलती कर रहे थे और आप कौन सी गलती को repeat नहीं करोगे तो इसी के साथ आज का वीडियो यही कतम होता है कोई सवाल question हो comment box खुला है आप लोगों के लिए मैं आप से जल्दी अगले वीडियो में मुलाकात करूंगा तब तक के लिए जय हिंद जय भारत आप